हेलो, इस वीडियो में हम PHP में indexed array कैसे काम करता है इसके बारे में यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे कि Indexed या जिसको Numeric Array भी बोला जाता है, ये क्या होता है, इसकी डेफिनेशन जानेंगे सबसे पहले। तो इसकी जो डेफिनेशन है, इस तरह के एरे नंबर, स्ट्रिंग और किसी भी प्रकार के ऑब्जेक्ट को स्टोर कर सकते हैं, लेकिन उनके इंडेक्स को नंबर के द्वारा ही दर्शाया जाता है। इसके बाद हम ये जानेंगे कि प्रत्येक इंडेक्स का गिनती जीरो से शुरू होती है, ना कि वन से। तो जो नंबर इंडेक्स में हम स्टार्ट करेंगे वो जीरो से स्टार्ट करेंगे, एक से हम उसको स्टार्ट नहीं करेंगे। इसको हम प्रोग्राम के ज़रिए समझेंगे। तो यहाँ पे indexed array, इसका ये प्रोग्राम है, write a program to create an array. तो यहाँ पे एरे को हम क्रिएट करेंगे। तो ये यहाँ पे नोटपैड हमने ओपन किया और indexed array का यहाँ पे ये प्रोग्राम लिखा। तो यहाँ पे हमने एरे को क्रिएट किया हुआ है दो तरह से। ये देखो, एक मेथड ये है, ये एरे क्रिएट करने का, और दूसरा ये है। तो PHP में indexed array बनाने के लिए सबसे पहले हम नोटपैड में सबसे ऊपर लिखेंगे HTML, इसके बाद बॉडी, इसके बाद हेडिंग को स्टार्ट करेंगे, इसके बाद PHP को शुरू करेंगे। तो ये पहला यहाँ पे मेथड है एरे को क्रिएट करने का, क्रिएटिंग एरे। तो एरे ये जो है ये शॉर्ट मेथड है एरे को क्रिएट करने का। यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे वेरिएबल नंबर्स। तो ये वेरिएबल नेम है, ये नेम हम यहाँ पे देंगे। इसके बाद इक्वल टू, इसके बाद लगाएंगे एरे। तो एरे जो है ये एक कीवर्ड है। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे वैल्यूज़। ये देखो राउंड ब्रैकेट में हमने लिखी हुई है वैल्यूज़ वन टू थ्री फोर फाइव, ये वैल्यूज़ लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे सेमीकोलन। सेमीकोलन लगाने के बाद यहाँ पे नीचे लिखेंगे फॉर ईच लूप। तो फॉर ईच लूप में हमने वेरिएबल नंबर्स, ये देखो वेरिएबल नेम ये हमने यहाँ पे लिखा, इसके बाद यहाँ पे लगाया एज, ये हम यहाँ पे लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे वेरिएबल वैल्यूज़। तो वैल्यूज़ कौन सी है, ये वन टू थ्री फोर, ये वैल्यूज़ है। इसके बाद राउंड ब्रैकेट को हम यहाँ पे क्लोज करेंगे, करली ब्रैकेट को यहाँ पे ओपन करेंगे। इसके बाद नीचे ये स्टेटमेंट लिखेंगे इको वैल्यू is, यहाँ पे इसके बाद लिखेंगे वेरिएबल वैल्यू, इसके बाद यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ करेंगे। तो ये जो है ये एरे को क्रिएट करने का शॉर्ट मेथड है।
देखो यहाँ पे एरे लिखा और ये हम बार बार यहाँ पे वेरिएबल नहीं लिख रहे हैं, सीधा हम यहाँ पे एक ही वेरिएबल नेम लिखा हुआ और यहाँ पे वैल्यूज सभी भर दी हैं। इसके बाद यहाँ पे एरे को क्रिएट करने का ये सेकंड मेथड है। ये देखो क्रिएटिंग एरे, तो एरे को क्रिएट करने का ये जो प्रोसेस है ये लॉन्ग प्रोसेस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल नेम हमें बार बार लिखना पड़ रहा है। ये देखो वेरिएबल नंबर्स यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में इंडेक्स नंबर यहाँ पे जीरो दिया और यहाँ पे इक्वल टू और यहाँ पे वन भरा। इसके बाद फिर यहाँ पे हम वेरिएबल नेम यहाँ पे लिखेंगे, वेरिएबल नंबर्स यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में वन लिखेंगे, इसके बाद इक्वल टू यहाँ पे टू लिखा। इसके बाद फिर यहाँ पे वेरिएबल नेम हम यहाँ पे लिखेंगे। ये देखो वेरिएबल नंबर्स यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में टू लिखा, इसके बाद यहाँ पे थ्री लिखा। इसी तरह यहाँ पे हम वेरिएबल नेम जो है बार बार लिख रहे हैं। तो इससे क्या होता है, हमारा यहाँ पे वेरिएबल नेम लिखते लिखते बहुत सा टाइम खर्च हो जाता है। तो इसको बचने के लिए हम ये मेथड जो है ये यूज़ करते हैं ऊपर वाला। इसके ज़रिए भी हम यहाँ पे आउटपुट निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये देखो फॉर ईच यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में लिखा हुआ है variable numbers as variable values, round bracket close, यहाँ पे करली ब्रैकेट ओपन, इसके बाद इको यहाँ पे वैल्यू is, और इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है वेरिएबल वैल्यू और यहाँ पे ब्रेक कमांड यूज़ की हुई है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, PHP को क्लोज करेंगे, हेडिंग को क्लोज करेंगे, बॉडी को क्लोज करेंगे और एचटीएमएल को क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे ये देखो ये वेरिएबल नेम है और ये जो जीरो यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में लिखी हुई है इसको इंडेक्स नंबर बोला जाता है या की बोला जाता है। और यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है वन टू थ्री फोर फाइव ये है वैल्यूज़। तो जब हम इन एरेज की आउटपुट देखेंगे तो ये जो एरे हमने क्रिएट किया हुआ है शॉर्ट मेथड से ये भी ऊपर शो करेगा और साथ में ये लॉन्ग प्रोसेस से हमने यहाँ पे एरे क्रिएट किया हुआ है तो इसके भी आउटपुट हमें शो करेगा। सबसे पहले सेव करेंगे, फाइल पे गए, सेव एज पे गए। सेव एज पे जाने के बाद यहाँ पे सी ड्राइव को ओपन करेंगे। सी ड्राइव को ओपन करने के बाद बाम 64 यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद डब्ल्यू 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 फोल्डर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे इसको ओपन करने के बाद प्रोजेक्ट फोल्डर, इस पे हमने फाइल को सेव करके रखना है, इसको ओपन करेंगे। ये ओपन किया। अब यहाँ पे हम फाइल नेम देंगे, तो यहाँ पे हमने फाइल नेम दिया ए एस डी, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद PHP के एक्सटेंशन लगाए गए डॉट पी एच पी ये लगाई। इसके बाद हम क्या करेंगे, फाइल को सेव करेंगे। ये सेव कर दी। सेव करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करेंगे।
ये मिनिमाइज़ किया। मिनिमाइज़ करने के बाद बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे बाम सर्वर ओपन होके टास्क बार में आ गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो लोकल होस्ट विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे सबसे ऊपर हम लिखेंगे यहाँ पे लोकल होस्ट, इसके बाद फॉरवर्ड स्लैश, इसके बाद प्रोजेक्ट का नाम लिखेंगे। यहाँ पे प्रोजेक्ट लिखा। ये प्रोजेक्ट लिखने के बाद फिर फॉरवर्ड स्लैश ये लगाएंगे और फिर फाइल का नेम देंगे ए एस डी। ये फाइल का नेम दिया। इसके बाद डॉट पी एच पी ये लिखा। ये लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे एरे की आउटपुट आ गई। तो यहाँ पे ये देखो फर्स्ट मेथड है, यहाँ पे हमने यूज़ किया था वेरिएबल नेम, यहाँ पे नेम जो है नंबर्स दिया था इज इक्वल टू यहाँ पे एरे और यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव ये हमने यहाँ पे वैल्यूज़ लिखी हुई हैं। तो ये जो वैल्यूज़ हैं, अगर हम बोलें कि ये जो वन लिखा हुआ है इसका जो इंडेक्स नंबर क्या है वन का, तो हम बोलेंगे इसका वन का इंडेक्स नंबर यहाँ पे जीरो आएगा। और टू का इंडेक्स नंबर क्या है, तो टू का इंडेक्स नंबर यहाँ पे वन आएगा। और थ्री का इंडेक्स नंबर यहाँ पे वो टू आएगा। और फोर का इंडेक्स नंबर यहाँ पे थ्री आएगा और फाइव का इंडेक्स नंबर यहाँ पे फोर आएगा। तो ये ऊपर इनके इंडेक्स नंबर होंगे, तो वो जीरो से स्टार्ट होते हैं। तो ये देखो ये हमने एरे बनाया था और यहाँ पे हमने फॉर ईच लूप का यूज़ किया हुआ है। ये देखो ये यूज़ किया हुआ है। और इसके बाद ये स्टेटमेंट लिखी हुई है इको, यहाँ पे वैल्यू इज, यहाँ पे क्या डिस्प्ले करे, वेरिएबल वैल्यू, और वैल्यू जो हमने ये लिखी हुई है वो यहाँ पे आ गई, वैल्यू इज वन टू थ्री फोर फाइव ये आ गई। और यहाँ पे हमने ब्रेक दी थी इसीलिए ये नीचे नीचे आती गई। इसके बाद ये सेकंड, ये जो आउटपुट आई हुई है ये सेकंड एरे हमने क्रिएट किया हुआ उसकी है। ये देखो वेरिएबल नंबर्स, यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट में जीरो ये इंडेक्स नंबर लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे वन लिखा हुआ है और इसी तरह ये देखो सारे लिखे हुए हैं। और यहाँ पे ये देखो फॉर ईच लूप हमने यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे ये स्टेटमेंट लिखी हुई है इको क्या डिस्प्ले करे, वैल्यू इज यहाँ पे वेरिएबल वैल्यू, तो वेरिएबल वैल्यू जो है ये हमें ये यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। ये देखो वन टू थ्री फोर फाइव ये हमें डिस्प्ले करेगा। इसके बाद ब्रेक लगाई हुई है, तो ये देखो ये इसकी आउटपुट आ गई है, value is one, value is two, value is three, value is four, value is five. तो यहाँ पे दो तरीकों से हमने एरे को क्रिएट किया था, ये शॉर्ट प्रोसेस है, ये लॉन्ग प्रोसेस है। तो इस वीडियो में हमने ये जाना कि indexed array, जिसको न्यूमेरिक एरे भी बोला जाता है, को कैसे क्रिएट किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।